Hello everyone, myself Dr. Bharat Singh Meena from Government College Kota. Today discuss about chemical bonding first covalent bond. आज हम जो अध्ययन करने जा रहे हैं उसमें हमारा टॉपिक है वेरियस टाइप्स ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, संकरण के विभिन्न प्रकार। प्रीवियस लेक्चर में हमने संकरण किसे कहते हैं और संकरण के नियम के बारे में अध्ययन किया था। उसी टॉपिक को कंटिन्यू करते हुए आज हम संकरण में ही उसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि संकरण में जो ऑर्बिटल्स का मिश्रण होता है वो कौन-कौन से ऑर्बिटल्स उसमें पार्टिसिपेट करते हैं। तो एस, पी एंड डी कक्षकों के मिश्रण से निम्न प्रकार के संकर कक्षक बनते हैं, जिसमें सबसे पहले हम टाइप ले रहे हैं एस पी संकरण या एस पी हाइब्रिडाइजेशन। जैसा कि इसके नाम से ही आपको पता चल रहा है, एस पी मतलब एस और पी कक्षक मिलकर दो एस पी कक्षक बनाएंगे और दोनों जो एस पी कक्षक बनेंगे वो ऊर्जा व आकार में एक दूसरे से बिल्कुल समान होंगे और एक सीधी रेखा में 180 डिग्री कोण पर सिचुएटेड होंगे। देखिए आप इस डायग्राम के माध्यम से समझ सकते हैं, आपका ये एस ऑर्बिटल है। एस ऑर्बिटल की शेप आप जानते हैं स्फेरिकल होती है, और दूसरा है आपका पी ऑर्बिटल, इसकी शेप है डंबलकार। लेकिन जब इनका हाइब्रिडाइजेशन होगा और जो हाइब्रिड ऑर्बिटल बनेंगे वो समान ऊर्जा और समान आकृति के बनेंगे। देखिए संकरण होने के बाद दो एसपी कक्षक बने और दोनों की आकृति एक जैसी दिखाई दे रही है। अगर हम इसका उदाहरण देखें तो इसके उदाहरण में हम सबसे पहले लेंगे बेरिलियम क्लोराइड। अगर बेरिलियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप देखेंगे तो बेरिलियम का एटॉमिक नंबर होता है फोर। देखिए ये आपका बेरिलियम और इसका ये एटॉमिक नंबर हो गया फोर। अब अगर आप इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो ग्राउंड स्टेट में इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा one S two, two S two और टू पी जीरो। लेकिन जब ये एक्साइटेड स्टेट में या उत्तेजित अवस्था में अगर हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा आप यहाँ पर देख रहे हैं बेरिलियम के ऊपर मैंने एक स्टार लगाया है, इसका मतलब है कि ये इसके बेरिलियम की एक्साइटेड स्टेट का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है और एक्साइटेड में जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा वो टू एस टू में से एक इलेक्ट्रॉन मूव करके टू पी एक्स ऑर्बिटल में चला जाएगा और इसका विन्यास होगा electronic one S two, two S one और टू पी एक्स वन, इस प्रकार से इसका विन्यास होगा। अब चूंकि जैसा कि हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, उसके नियम्स में ये था कि संकरण में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भाग लेते हैं, तो यहाँ पर कितने अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं? दो, एक तो टू एस ऑर्बिटल के पास है और एक पी एक्स ऑर्बिटल के पास है। तो ये हमारा हो गया एस पी हाइब्रिडाइजेशन। ठीक है, अब एस और पी कक्षकों में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं, ये क्लियर हो गई। अब उसके बाद आप देखिए कि दोनों कक्षक संकरित होकर दो एसपी कक्षकों का निर्माण कर लेते हैं और प्रत्येक एसपी कक्षक के साथ क्लोरीन का पीजेड कक्षक, क्योंकि पीजेड क्लोरीन के पीजेड कक्षक में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, तो क्लोरीन का पीजेड कक्षक आप ये डायग्राम के माध्यम से देख सकते हैं। क्लोरीन का जो पीजेड कक्षक है वो क्या करेगा, एसपी कक्षक के साथ ओवरलोप ओवरलैपिंग करके बेरिलियम क्लोराइड का एक अणु बनाएगा और इसमें जो अणु बनेगा वो किस प्रकार से बनेगा, C L single bond beryllium single bond chlorine. तो इस प्रकार से इनके मध्य बॉन्ड एंगल होगा 180 डिग्री। आप यहाँ इस डायग्राम के माध्यम से भी देख सकते हैं। ये तो आपका एसपी ऑर्बिटल था, जो संकर ऑर्बिटल एस और पी ऑर्बिटल आपने बेरिलियम में देखे थे, उसके एसपी संकरण से एसपी ऑर्बिटल है। यहाँ ये क्लोरीन, क्योंकि बेरिलियम क्लोराइड के मॉलिक्यूल को आप देख रहे हैं, तो इसमें इसका इस क्लोरीन का पीजेड ऑर्बिटल और इस क्लोरीन का भी पीजेड ऑर्बिटल दोनों अक्षीय अतिव्यापन करके सिग्मा बंध का निर्माण कर रहे हैं और ये बेरिलियम सेंटर में है, ये क्लोरीन इसके साथ सिग्मा बॉन्ड बनाया और इसी प्रकार से ये क्लोरीन इसके साथ भी सिग्मा बॉन्ड बना के बन, चूंकि बिल्कुल एक सीधी रेखा है, रेखीय रेखीय यहाँ पर बंध प्रदर्शित हो रहा है सीधी रेखा में, इसलिए इसका बॉन्ड एंगल है 180 डिग्री और ये बेरिलियम क्लोराइड की संरचना है। अब आपको एक बात ध्यान रखने की ये है कि बेरिलियम और सेकंड ग्रुप के जितने सदस्य हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप जानते हैं कि एन एस टू होगा और ये सभी डाइकोवेलेंट शो करेंगे, क्योंकि सभी में जो आपका एन पी ऑर्बिटल है वो तो रिक्त रहेगा, वैकेंट रहेगा, और एन एस इलेक्ट्रॉन में से क्या होगा, उत्तेजित होके कहाँ जाएगा, एन पी में जाएगा। लेकिन यहाँ पर आपको एक अपवाद मिलेगा, वो है हीलियम का। अगर आप हीलियम के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखेंगे तो उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वन एस टू। चूँकि वन एस टू होने के कारण वह कोई भी कंपाउंड नहीं बनाएगा, उसका कारण है कि उसकी जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है वो है वन, और वन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में एस उपकोष के अतिरिक्त अन्य कोई उपकोष, उपकोष होता ही नहीं है, और अन्य उपकोष नहीं होने के कारण वन एस और टू एस ऑर्बिटल्स में जो एनर्जी का डिफरेंस होगा वो बहुत अधिक होगा, और बहुत अधिक अंतर होने के कारण वन एस इलेक्ट्रॉन उत्तेजित होकर टू एस ऑर्बिटल में नहीं जाएगा। इसीलिए आपको हीलियम एच ई के यौगिक नहीं बनते हुए दिखाई देंगे। इसी प्रकार से एस पी हाइब्रिडाइजेशन का एक अन्य उदाहरण और लेते हैं, वो है आपका सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड। अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड के भी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे अगर नज़र डालें तो आपको ये ध्यान में आएगा कि कार्बन डाइऑक्साइड के एक अणु में, कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला क्या है, सी ओ टू, एक कार्बन परमाणु के साथ कितने ऑक्सीजन जुड़े हुए हैं, दो द्विसंयोजी ऑक्सीजन परमाणु जुड़े हुए हैं। आप यहाँ कार्बन का एक्साइटेड स्टेट का अगर कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक, तो आप ये देखिए, ये सी, सी के आगे मैं स्टार लगा रहा हूँ, इसका मतलब ये एक्साइटेड स्टेट है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा one S two, two S one, और फिर आपके जो तीनों पी ऑर्बिटल हैं उसमें two P X one, two P Y one और two P Z, two P Z one, इस प्रकार से आपको ये दिखाई देगा। लेकिन चूंकि आपका ये संकरण है एस पी, इसलिए हमें केवल दो ऑर्बिटल्स की आवश्यकता पड़ेगी, एक एस और दूसरा पी। तो यहाँ पर हमें एक तो एस टू एस से मिलेगा और दूसरा पी मिलेगा टू पी एक्स से, तो ये दोनों मिलके एस पी हाइब्रिडाइजेशन शो करेंगे। इसी प्रकार से अगर आप ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को देखेंगे तो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब आप लिखेंगे तो आपको ऑक्सीजन के टू पी ऑर्बिटल्स में से टू पी वाई में और टू पी जेड में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। आप देखिए ये ऑक्सीजन है और इसका ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आप लिखें तो ये होगा वन एस टू और टू एस टू और उसके बाद टू पी एक्स टू, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर एट होता है, और टू पी वाई वन और टू पी जेड वन, चूँकि लास्ट में दो इलेक्ट्रॉन बचे और दोनों ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन वाई और जेड ऑर्बिटल के पास हैं। अब आप देखिए, अगर आप इसकी सी ओ टू की संरचना देखेंगे तो इसमें क्या है कि कार्बन परमाणु एस और पी कक्षकों का हाइब्रिडाइजेशन करके दो एस पी कक्षक बनाएगा। क्लियर? इसके पास दो एस पी कक्षक बनाने के बाद इसके पास दो विशुद्ध पी कक्षक बचेंगे, क्योंकि आप जब इसका हाइब्रिडाइजेशन, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे किसका, कार्बन का एक्साइटेड स्टेट में, तो टू एस वन और टू पी एक्स वन ये तो एस पी संकरण में काम आएंगे। उसके बाद इसके पास पी ऑर्बिटल में टू पी वाई वन और टू पी जेड ये दो रिमेनिंग विशुद्ध ऑर्बिटल भी बचेंगे। अब क्या होगा कि प्रत्येक ऑक्सीजन परमाणु के पास, आपने ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखा तो टू पी वाई में एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन था और टू पी जेड में भी एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन था। जो ये क्या करेंगे, कार्बन के एस पी और जो कार्बन के पास शुद्ध पी कक्षक बचे हुए थे उनके साथ ओवरलैपिंग करके सिग्मा बंध और पाई बंध का निर्माण करेंगे। और इस प्रकार से सी ओ टू अणु भी एक रेखीय अणु होता है और उसमें भी जो बॉन्ड बनेगा वो भी सी एल टू की जैसे ही बनेगा, कार्बन सेंटर में होगा और लेफ्ट और राइट में ऑक्सीजन परमाणु होंगे और बॉन्ड एंगल 180 डिग्री होगा। देखिए आप यहाँ ध्यान से देखेंगे, ये आपका कार्बन का एस पी ऑर्बिटल है और कार्बन के पास टू पी में दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन बचे हुए थे तो ये इसके सहपार्श्वीय हैं। इसी प्रकार से ऑक्सीजन के पास दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हैं तो वो इससे एक तो क्या करेगा, सिग्मा बंध का निर्माण कर रहा है। इसी प्रकार से दूसरा ऑक्सीजन का भी सिग्मा बंध का निर्माण कर रहा है और दूसरा जो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है वो कार्बन के शुद्ध पी ऑर्बिटल्स के साथ सहपार्श्वीय अतिव्यापन करके पाई बंध का निर्माण करेंगे। तो इस प्रकार से कार्बन और ऑक्सीजन अर्थात सी ओ टू की संरचना का अगर बॉन्ड एंगल देखें तो कार्बन एक ऑक्सीजन के साथ एक, एक सिग्मा बंध और एक पाई बंध बनाएगा। इसी प्रकार से दूसरी ऑक्सीजन के साथ भी एक सिग्मा बंध और पाई बंध का निर्माण करेगा। इसके अतिरिक्त भी एस पी ऑर्बिटल के अन्य उदाहरण भी हैं, जैसे N O two plus, S C N and C O, इनमें भी एस पी संकरण पाया जाता है। अब हम दूसरे टाइप के संकरण की बात करते हैं तो वो है आपका एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन या एस पी टू संकरण, चूंकि इसके नाम से ही आपको ये पता चल जाता है कि इसमें कितने कक्षक होंगे और कौन-कौन से कक्षक भाग लेंगे। चूंकि यहाँ आप देख रहे हैं एक एस है और दो पी है, तो यहाँ पर एस पी टू मतलब तीन संकरण, तीन कक्षक संकर में भाग लेंगे और उसमें एक एस और दो पी कक्षक मिलकर तीन एस पी टू संकर कक्षक बनाएंगे और तीनों एस पी टू संकर कक्षक, जैसा कि मैंने एस पी संकरण में बताया था, समान ऊर्जा व आकार वाले होंगे। चूँकि यहाँ पर एस पी टू संकर है, एस पी टू संकरण होने के कारण यहाँ पर जो बॉन्ड एंगल होगा और जो उसकी आकृति होगी वो परिवर्तित हो जाएगी एस पी संकर की तुलना में। यहाँ पर बॉन्ड एंगल 120 डिग्री होगा और इसकी जो आकृति होगी वो होगी समतलीय त्रिभुजाकार के रूप में ये ओरिएंटेड होंगे। आप देखिए, आप ये संरचना ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये आपका एस ऑर्बिटल है, संकरण से पहले इसकी आकृति गोलाकार है। ये दो पी, पी ऑर्बिटल हैं, इनकी आकृति डंबल के जैसे आपको दिखाई दे रही है, लेकिन जैसे ही इन दोनों का हाइब्रिडाइजेशन हुआ ये समान ऊर्जा और समान आकृति के तीन एस पी टू संकर कक्षक बन गए और इनका मध्य का जो बॉन्ड एंगल है वो 120 डिग्री हो गया और इसकी आकृति एक समतलीय त्रिभुजाकार जैसी दिखाई दे रही है। अगर हम इसके उदाहरण पर ध्यान दें तो आपको सबसे पहला इसका उदाहरण मिलेगा B C L three boron trichloride का और and S N C L two के एग्जाम्पल्स के माध्यम से आप इसको और अच्छे से समझ सकते हैं। बोरोन का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखें तो बोरोन का जो एटॉमिक नंबर है वो कितना है, फाइव। अगर बोरोन का ग्राउंड स्टेट में देखेंगे तो फाइव इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को किस प्रकार से लिखेंगे, one S two, two S two, boron ये फाइव और ये है आपका वन एस टू, दूसरा है टू एस टू और टू पी एक्स वन, और उसके बाद जो बचेंगे टू पी के बाद टू पी वाई जीरो और टू पी जेड जीरो, अर्थात इसमें टू पी एक्स के पास एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। लेकिन अगर इसकी एक्साइटेड स्टेट आप अगर देखेंगे तो एक्साइटेड स्टेट में क्या होगा, वन एस टू का तो दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, लेकिन टू एस ऑर्बिटल से एक इलेक्ट्रॉन मूव करके वाई ऑर्बिटल में चला जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा two P X one and two P Y one. इस प्रकार से जेड में तो जीरो बचेगा ही। तो इस प्रकार से जो संकरण हुआ, क्योंकि आपके पास तीन कक्षक होने चाहिए और तीन अयुग्मित इलेक्ट्रॉन जिनके पास होंगे वो उसमें भाग ले रहे हैं, तो एक तो टू एस और टू पी एक्स और टू पी वाई, ये तीनों मिलके एस पी टू संकरण का निर्माण करेंगे। क्लियर?
अब आप देखिए बोरोन का एक, जैसा कि मैंने इसके माध्यम से दिखाया था, बोरोन का एक और दो पी कक्षक मिलकर तीन एस पी टू कक्षक बनाएंगे और बोरोन का प्रत्येक एस पी टू कक्षक क्लोरीन के अयुग्मित, क्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो उसके जेड ऑर्बिटल में पी, पी जेड ऑर्बिटल में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होगा, पी जेड कक्षक से ओवरलैप करके तीन सिग्मा बंध बनाएंगे। आप देखिए यहाँ ध्यान से, ये बोरोन है, बोरोन के तीनों के तीनों ये एस पी टू हाइब्रिड संकर हाइब्रिड ऑर्बिटल्स हैं और चूंकि बी सी एल थ्री है तो तीन सी एल, एक सी एल तीनों डायरेक्शन से अलग अलग से आएंगे, एक सी एल इधर से है, एक इधर से और एक इधर से। चूँकि तीनों ही अक्षीय अतिव्यापन कर रहे हैं तो तीन सिग्मा बंध का निर्माण होगा। आपको एक बात और ध्यान से देखें, आप देखेंगे कि इस हाइब्रिड ऑर्बिटल में छोटी छोटी लॉब्स भी दिखाई दे रही हैं, जबकि बड़ी लॉब्स के साथ छोटी लॉब्स भी दिखाई दे रही हैं। संकर जब हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं तो ये एक बड़ा हिस्सा और दूसरा अति सूक्ष्म हिस्सा होता है। इसमें जो अति सूक्ष्म हिस्सा वाली पॉली होती है उसको नगण्य मानते हैं, केवल बड़ी व बड़ी पॉली को हम क्या मुख्य पॉली ही मानते हैं और वही अतिव्यापन में काम आती है। इसका दूसरा उदाहरण अगर आप देखें तो वो है S N C L two. यहाँ S N C L two का अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखेंगे तो S N C L two का जो एटॉमिक नंबर है, एस एन है आपका टेन, टेन का जो एस एन का एटॉमिक नंबर है वो है आपका पचास, फिफ्टी एस एन। इस प्रकार से आप लिख सकते हो इसको, ये एस एन और ये आपका फिफ्टी इसका एटॉमिक नंबर हो गया। और अगर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखेंगे तो इसको इस प्रकार से लिख सकते हो, के आर थर्टी सिक्स, मतलब के आर थर्टी सिक्स तक तो इसका विन्यास सेम रहेगा और उसके बाद आ जाएगा इसका four D, four D, four D में टेन आ जाएंगे। Then उसके बाद आएंगे आपके five S two, five S two में दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और फाइव पी में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे, फाइव पी एक्स वन और फाइव पी वाई वन और five S five P Z में जीरो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होंगे। तो चूंकि हमें एस पी टू चाहिए तो यहाँ पर एक एस, ये फाइव एस वाला और दो अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भाग लेके एस पी टू संकरण का निर्माण करेंगे। अब आप ये इसको ध्यान से देखें तो आपको पता चलेगा कि इसमें पूर्ण रूप से भरे हुए फाइव एस कक्षक और दो पी कक्षकों के मिश्रण से तीन एस पी टू संकर कक्षक बन रहे हैं। ये बात आपको समझ में आ गई कि यहाँ पर एस ऑर्बिटल, जैसा कि अपन ने नियम में पढ़ा था कि अर्धपूर्ण, पूर्ण भरे व रिक्त कक्षक संकरण में भाग ले सकते हैं, तो यहाँ पर पूर्ण भरा हुआ एस पी टू कक्षक है और ये पी ऑर्बिटल में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, तो वो भी भाग लेके तीन एस पी टू संकर कक्षक बना रहे हैं। इन तीनों एस पी टू संकर कक्षक में से एक कक्षक में दो इलेक्ट्रॉन रहेंगे, जबकि शेष दो कक्षक में एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन रहेगा, क्योंकि एस एक कक्षक तो क्या है एस टू, मतलब पहले से फुलफिल है रहेगा, और तीनों अयुग्मित इलेक्ट्रॉन वाले कक्षकों के साथ क्लोरीन के दो परमाणु के पीजेड कक्षकों का ओवरलैपिंग होगी, क्योंकि एक कक्षक तो कैसा है पहले से ही उसमें दो इलेक्ट्रॉन है और एक कक्षक में दो से अधिक इलेक्ट्रॉन आएंगे नहीं, तो यहाँ पर क्या होगा कि तीन एस पी टू में से केवल दो एस पी कक्षक इस क्लोरीन के पी जेड कक्षक के साथ ओवरलैपिंग करेंगे और S N C L two का जो अणु बनेगा उसकी आकृति बी आकार की आपको दिखाई देगी। यहाँ देखिए ये एस एन है, एस पी टू, तीन कक्षक बने, इसमें एक के पास दो, एक पेयर्ड इलेक्ट्रॉन है और इनके पास एक एक इलेक्ट्रॉन है। ये दोनों एक एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के पी जेड अयुग्मित इलेक्ट्रॉन से ओवरलैपिंग करेंगे और सिग्मा बंध बनेगा। इसी प्रकार यहाँ भी सिग्मा बंध बनेगा और ये एकाकी इलेक्ट्रॉन होने के कारण इसको इस प्रकार से भरा हुआ दिखाई दे रहे हैं और ये आपकी जो आकृति बन रही है ये बी आकार की आपको दिखाई दे रही है। इसके अतिरिक्त भी आपके एस पी टू संकरण जिनमें पाया जाता है, एस ओ टू है, कार्बोनेट है, बाइकार्बोनेट है, एन ओ टू है, एन ओ टू माइनस है, एस ओ थ्री है आदि में भी एस पी टू संकरण पाया जाता है। अब है आपका एस पी थ्री संकरण। चूँकि बार बार आप उसकी जितने जितने कक्षक भाग लेंगे उसकी संख्या उसके ऊपर सुपरस्क्रिप्ट के रूप में लिखी रहती है। देखिए यहाँ पर पी के ऊपर तीन लिखा हुआ है, इसका मतलब तीन पी ऑर्बिटल भाग लेंगे और एस के ऊपर सिंगल है इसलिए लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो यहाँ पर एक एस ऑर्बिटल भाग लेगा, अर्थात टोटल चार कक्षक संकरण में भाग लेंगे और चार कक्षक संकरण में भाग लेके चार ही नए संकरित कक्षक बनाएंगे, जिसमें एक एस और तीन पी कक्षक होंगे जो समान ऊर्जा व आकृति के होंगे। इसे एस पी थ्री संकरण कहते हैं। और इस इन बने हुए चारों एस पी थ्री कक्षक की जो आकृति होगी वो चतुष्फलकीय आकार की होगी। आप इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं। और इनके मध्य जो बॉन्ड एंगल होगा वो होगा एक सौ नौ डिग्री, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का इनके मध्य बॉन्ड एंगल होगा और परमाणु के नाभिक व चारों कोनों की ओर चारों कक्षक अभिविन्यासित होंगे। आप इसमें सी एच फोर के एग्जाम्पल के माध्यम से एस पी थ्री संकरण समझ सकते हैं। सी एच फोर में अगर कार्बन का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखेंगे तो एक्साइटेड स्टेट में कार्बन सी सिक्स और ये इसकी एक्साइटेड स्टेट है, तो यहाँ पर इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो जाएगा वन एस टू और टू एस वन, उसके बाद हो जाएगा two P X one, two P Y one और टू पी जेड वन, अर्थात चार अयुग्मित इलेक्ट्रॉन हो गए और इनमें चारों में आपको एस पी थ्री संकरण पाया जाएगा। ठीक है, अब आप देखिए मीथेन, मीथेन की जो आकृति होगी वो चतुष्फलकीय आणविक संरचना। तो इसमें क्या होगा कि एक्स का मीथेन अणु की एक्साइटेड स्टेट में कार्बन परमाणु की एक एस और तीन पी कक्षकों के पास एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, जैसा कि अब अपन ने उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में देखा। और ये चारों कक्षक मिश्रित होकर चार नए एस पी थ्री संकरित कक्षक बनाएंगे। इनमें प्रत्येक कक्षक के पास एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होगा और ये चारों कक्षक चार हाइड्रोजन परमाणु, जो सी एच फोर है तो चार हाइड्रोजन परमाणुओं के, अब हाइड्रोजन के एक हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन होता है तो एस कक्षक में ही होगा, तो चार हाइड्रोजन परमाणु के एस कक्षकों के साथ ओवरलैपिंग करके चार सिग्मा बंध बनाएंगे और इस प्रकार से मीथेन का एक चतुष्फलकीय अणु बन जाएगा, जिसके सेंटर में कार्बन परमाणु और चारों कोनों पर हाइड्रोजन परमाणु सिचुएटेड होंगे। और इसकी अगर आप संरचना देखें तो आप देखिए इस प्रकार से होगी। ये आपका ये मीथेन अणु है, सेंटर में कार्बन परमाणु है, चारों कोनों पे चार हाइड्रोजन परमाणु है और इसकी ये चतुष्फलकीय आणविक संरचना आपको दिखाई दे रही है। और ये चारों हाइड्रोजन परमाणुओं के एस कक्षक से ओवरलैपिंग करके चार सिग्मा बंध का निर्माण कर रहे हैं। तो आज हमने एस पी, एस पी टू और एस पी थ्री संकरण के बारे में अध्ययन किया। अब इस, इसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम रिमेनिंग संकरण या हाइब्रिडाइजेशन के बारे में अध्ययन करेंगे। Thank you.